सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको बता दें कि पोषण ट्रैकर पर आपको काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं। उन दिक्कतों का समाधान आपके इसी वीडियो में हो जाएगा। तो बहनों, आपको बताना चाहेंगे, रागिनी बहन है, कन्नौज जनपद से आती हैं, जिन्होंने मैसेज स्वरूप अवगत कराया है कि भैया जी नमस्ते, मैं आंगनबाड़ी रागिनी सिंह कन्नौज से, और भैया जी पोषण ट्रैकर में जब अटेंडेंस या फिर टीएचआर वो अगर फॉर्म ना खुले, मोर में जाकर के उसे लॉग आउट कर दो और उसके बाद फिर से लॉगिन करो, सब कार्य आसानी से हो जाएंगे। प्लीज़ भैया जी ये सूचना हमारी सभी बहनों के पास पहुंचा दो। तो बिल्कुल अब आप सब बहनों को अवगत कराना चाहेंगे और करके भी दिखा देंगे कि कैसे आपको क्या करना है। आइए बढ़ते हैं अच्छे से उस वीडियो की तरफ। आंगनबाड़ी बहनों, अगर आपका पोषण ट्रैकर सही से काम नहीं कर रहा, जैसे कि टीएचआर नहीं भर पा रही हैं, अटेंडेंस नहीं लगा पा रही हैं, तो आपको क्या करना है, सबसे नीचे कॉर्नर में आपको यहाँ पर ज़्यादा यानी अधिक यानी मोर जो भी आप में लिखा होगा, हिंदी में होगा तो ज़्यादा लिखा होगा, अंग्रेजी में लिखा होगा तो मोर लिखा होगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे नीचे कॉर्नर में आपको ये ऑप्शन मिलता है और इस पर आपको टच करना है। फिर आपकी प्रोफाइल पूरी खुल जाती है और इसमें आपको तमाम ऑप्शन दिख जाते हैं, जिनमें कि सबसे नीचे जहां पर भाषा चुने का ऑप्शन होता है, उसके नीचे सबसे नीचे जो ऑप्शन मिलता है वो लॉग आउट का ऑप्शन मिलता है। यहां से जिन भी बहनों को दिक्कत हो रही हो तो वो अपना यहां से एक बार क्या करें, यहां से लॉग आउट कर लें। अगर आपको आईडी पासवर्ड पता है तभी आप लॉग आउट करें। तो हम इसको क्या कर रहे हैं, लॉग आउट कर रहे हैं और उसके बाद फिर आपका इस तरह से आ जाएगा, दोबारा से अकाउंट लॉगिन करने के लिए कहेगा। फिर आप अपना जो मोबाइल नंबर हो वो यहाँ पर भर देना और उसके नीचे जो एमपिन होता है, जैसे कि जो बदला नहीं गया था वो सबका सेम था 5145, तो यहाँ पर 5145 जब आप भर देंगी और ऊपर आप अपना मोबाइल नंबर, जिस भी नंबर से आपका पोषण ट्रैकर चलता है या बना है वो नंबर आपको याद होगा, कई बार आपने लॉगिन किया होगा। तो अगर आपको ये सब पता है तभी आप करें, अन्यथा आप ना करें, ये भी आपको सलाह है। फिर आप जब उसको वहां से लॉगिन कर लेंगी अपना नंबर और एमपिन डाल करके, उसके बाद आपके सभी ऑप्शन खुल जाएंगे। फिर हम चेक कर लेते हैं एक बार कि क्या अब ये चीज़ें जो हैं वो ठीक से काम करती हैं। जैसे कि उपस्थिति में चलते हैं तो उपस्थिति में हम जाते हैं तो यहाँ पर सभी बच्चे मिल जाते हैं और आप देख सकती हैं कि यहाँ पर आप अटेंडेंस आसानी से लगा सकती हैं। अगर आपका पहले बच्चा वहाँ पर उपस्थिति में सब शो नहीं कर रहे थे तो वहाँ पर आपका ये अटेंडेंस वाला सब आ जाएगा। वहीं टीएचआर की बात करें तो टीएचआर पहले हम फीड कर रहे थे तो फीड नहीं हो रहा था, लेकिन अब जब इसको मैंने लॉग आउट करके दोबारा से लॉगिन किया है तो एक बार अब हम इसको कोशिश करते हैं और फिर आपको दिखाते हैं।
फिर यहाँ से हम टी एच आर को भरने की एक बार कोशिश करते हैं। जैसे कि इन सबको टी एच आर अभी पिछले डेट में दे दिया गया, लेकिन दो दिन से भर रहे थे तो भर नहीं पा रहा था। नंबर हम सिलेक्ट कर लेते हैं, 25 दिन का इनको टी एच आर सबको दिया गया है। और इसके बाद हम क्या करते हैं, इसको फिर सबमिट करते हैं। सुरक्षित करें, यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है या इंग्लिश में होगा तो सबमिट वाला। अब देखो ये इस तरह से आपको फिर थोड़ा टाइम लेगा, अभी लिख करके आ जाएगा। अब देखो डिटेल सक्सेसफुली अपडेटेड, पहले यहाँ पर एरर बन करके आ जाती थी तो टीएचआर फिल नहीं होता था, लेकिन अब टीएचआर जो है फीड हो गया है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको यहाँ से समझ में भी आ जाएगा, टीएचआर गिवन 25 डेज, अभी जो हमने भरा टीएचआर देखो सब में लिखा हुआ टीएचआर गिवन 25 डेज, और जबकि अभी एचसीएम यानी हार्ड कुक्ड मील का फीडिंग नहीं किया तो इसीलिए वहां पर जीरो डेज लिखे हैं। और टीएचआर वाले में 25 दिन का दिया गया तो टीएचआर गिवन 25 डेज लिखा हुआ है। तो ऐसे आप फिर आसानी से इन चीजों को क्या कर सकते हैं कि अपना कर सकते हैं। जिनको भी टीएचआर फीड करने में या अटेंडेंस लगाने में अगर दिक्कतें आ रही थी तो ये आपके लिए एक बेहतर विकल्प है। साथ ही बहनों नीचे गतिविधि का भी ऑप्शन मिलता है, आंगनबाड़ी सेंटर पर आप गतिविधियां भी करवाती हैं तो इस पर टच कर लिया करें। और व्यक्तिगत स्वच्छता यानी बच्चों की जो आ, साफ सफाई वो सब देखती हैं। उसके बाद विद्यालय पूर्व शिक्षा जो है वो प्री प्राइमरी एजुकेशन वो भी बच्चों को पढ़ाती हैं, उसके बाद इसको भी सुरक्षित कर लिया करें और इसको डेली अपना लगा दिया करें। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको ध्यान देनी है। वहीं आंगनबाड़ी सेंटर का फोटो यहां से कैप्चर होता है, ये भी आप अपने सेंटर पर बच्चों को कोई भी एक्टिविटी करा रही हैं या किसी तरह का गतिविधि मनाया जा रहा है वो सब चीजें, या बच्चा हार्ड कुक्ड मील चख रहा है तो उस टाइम का, यानी ग्रुप में जब सब बच्चे हों एक साथ तो उनका फोटो लेकर के डाल दो, या किसी एक्टिविटी की जिस दिन जो मनाओ वो वहां पर अपलोड कर दो। तो डेली आप क्या कर सकती हैं, यहां से आंगनबाड़ी सेंटर पर जो भी आप करें वो अपना पोषण ट्रैकर पर एक फोटो डाल दिया करें, डेली का डेली डाल देंगी, बहुत अच्छा रहेगा। बाकी बहनों आगे चलते हैं और कुछ बताते हैं। तो टीएचआर आप सब क्या कर सकते हैं, अब आसानी से इस तरह से फीड कर सकते हैं। तो पहले आपको लॉग आउट करना होगा। लॉग आउट करने में वही मैंने कहा कॉर्नर में सबसे नीचे जो ज़्यादा या मोर ऐसे ऑप्शन लिखा होता है, उसके बाद आईडी खुलती है, उसमें भाषा बदलने का सब कुछ लिखा होता है कि सबसे नीचे लॉग आउट का होता है। तो लॉग आउट पर करेंगे तो आईडी लॉग आउट हो जाएगी। तो ऐसे ही हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो धात्री हैं इनका भी टीएचआर फीड करके एक बार आपको दिखा देते हैं। इन सबको टीएचआर दे दिया गया है। पहले इन पर जो है इनका टीएचआर जो लास्ट में लिखा होता है उनको हम क्या करते हैं, सिंपली टच कर लेते हैं। उसके बाद हम क्या करते हैं, सब में 25 दिन का सबको दिया गया है तो 25 दिन सेलेक्ट कर लेते हैं। ऐसे क्या होगा, ऐसे आप भूलेंगे नहीं, काफ़ी बार ऊपर नीचे लोग कर देते हैं। तो इस तरह से सबका देखो ये हो गया। अब यहाँ पर सुरक्षित करें पर कर देंगे तो सुरक्षित हो जाएगा। को अब देखो अभी फिर से लिख कर आएगा सक्सेसफुली का, पहले एरर आ जाती थी, तो अब ये देखो डाटा सक्सेसफुली अपडेट हो गया। ऐसे आप कर लें और आपका कोई दिक्कत पोषण ट्रैकर में नहीं होगा।
साथी बहनों, दूसरी खबर जो है वो गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश का एक ट्वीट है। उन्होंने कहा, कहा है कि अब मुख्यमंत्री कार्यालय मानव संपदा और ई अधियाचन पोर्टल इन दोनों इन तीनों चीज़ों की सीधी निगरानी करेगा। सभी विभागों में स्थानांतरण, पदोन्नति और अन्य सेवा संबंधी कार्य भी ऑनलाइन किए जाने की प्रगति भी हर दिन मॉनिटरिंग उसकी भी की जाएगी। इसको लेकर के एक आर्टिकल आया है, आइए देखते हैं इसमें क्या लिखा गया और क्या कहा गया है। अब मुख्यमंत्री कार्यालय मानव संपदा और ई अधियाचन पोर्टल की सीधी निगरानी करेगा। तो सीधी निगरानी कौन करेगा? मुख्यमंत्री कार्यालय अब करेगा। अब ऐसे में पदोन्नति और अन्य सेवा संबंधी जो कार्य हैं वो भी ऑनलाइन किए जाने की प्रगति भी हर दिन उसकी भी मॉनिटरिंग होगी। धीमी प्रगति वाले विभागों पर कार्रवाई भी की जाएगी। मुख्यमंत्री के विशेष सचिव शशांक त्रिपाठी की ओर से सभी विभागों को भेजे गए पत्र में कहा गया है कि बीते दिनों की समीक्षा के अनुसार दोनों पोर्टल के डैशबोर्ड पर सूचनाओं को हर रोज अपडेट किए जाने की जरूरत है। कहा है कि इसमें अब यह देखा जाएगा कि दिसंबर 2023 का वेतन मानव संपदा पोर्टल के माध्यम से ही जारी किए जाने की प्रक्रिया किन विभागों ने पूरी कर ली है। सभी प्रकार के अवकाश, एसीपी और अन्य सेवा संबंधी कार्य के निपटारे उनको मानव संपदा पोर्टल के माध्यम से ही स्वीकृत किए जाने हैं और कर्मचारी के स्थानांतरण की स्थिति में कार्यमुक्त और कार्यभार ग्रहण करने की व्यवस्था किन विभागों ने कर ली है। प्रतिदिन होने वाली समीक्षा में यह भी देखा जाएगा कि किन विभागों और निदेशालय ने ई अधियाचन पोर्टल पर पंजीकरण और लॉगिन आईडी का पासवर्ड प्रयोग किया है। इस संबंध में 11 दिसंबर को संबंधित विभागों की बैठक भी होगी। इस संबंध में कार्मिक विभाग ने भी निर्देश जारी कर दिए हैं। तो इसको लेकर के आज बैठक भी होनी है, इसीलिए यह मुद्दा थोड़ा जरूरी है। इसमें वेतन भुगतान तक सब शामिल है और इसके तहत कार्मिक के सेवा संबंधी ब्यौरे के ऑनलाइन रखरखाव और मेरिट बेस्ड ऑनलाइन स्थानांतरण इनमें किए जाने के लिए मानव संपदा पोर्टल जो है विकसित किया गया है। इस तरह से यह मामला थोड़ा हाईलाइट है कि सभी विभागों में स्थानांतरण और पदोन्नति अब ऑनलाइन किए जाने की कवायद उसकी तेज हो गई है। तो अब चाहे पदोन्नति हो चाहे स्थानांतरण हो, वो चीजें अब ऑनलाइन प्रक्रिया के तहत देखने को मिल जाएंगी। वहीं दूसरी तरफ एक और खबर आ रही है राम मंदिर निर्माण को लेकर के, वहां पर विद्युतीकरण का कार्य पूरा हो चुका है। इसको लेकर के भी योगी आदित्यनाथ ने ट्वीट किया है कि श्री अयोध्या धाम में प्रभु श्री राम का निर्माणाधीन भव्य एवं दिव्य मंदिर आज विद्युत कनेक्शन से परिपूर्ण हो गया है। इस राष्ट्र मंदिर को जगमग करने का अभूतपूर्व कार्य करने वाले यूपीपीसीएल एलकेओ का धन्यवाद है और इस बहुप्रतीक्षित रामकाज के संपन्न होने की सभी राम भक्तों और प्रदेशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं। तो बिजली वाला जो काम था वो सब 8 दिसंबर को वहां पर पूरा हो गया है। अब ऐसे में राम मंदिर जगमगाएगा और ये एक जानकारी भी वहां से निकल के आ रही है।